हेलो दोस्तों, KLD CLSSES में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं नेपाल ने 2019 में पांच कौन सी ऐसी उपलब्धियां खेलों के माध्यम से प्राप्त किया है, चाहे वो साउथ एशियन गेम हो या जो CAN है क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ नेपाल, उसमें क्या उन्होंने इस तरह से उपलब्धियां प्राप्त की, और कई ऐसे और चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि जो नेपाल के खिलाड़ियों ने 2019 में रिकॉर्ड बनाया। क्योंकि आज आपका 2019 की अगर बात किया जाए तो ये लास्ट डेट है, आज आपका 31 दिसंबर है। इसके बाद हम 2020 में प्रवेश करेंगे। तो हर देश का या हर देश में हर लोगों का एक ये मेन उद्देश्य होता है कि हम पिछला एक साल जो भी हमारा बीता है उसमें हम देखें कि हम कहाँ पे थे और आगे हम क्या करने वाले हैं, आगे हमारा क्या लक्ष्य होगा। तो इसी तरह से आज हम पांच ऐसे चीज़ों के, पांच ऐसे उपलब्धियों के लेके बात करेंगे नेपाल देश के कि उन्होंने खेल में 2019 में कौन-कौन सी ऐसी उपलब्धि प्राप्त की और जिसके माध्यम से वो आगे 2020 में और अच्छा कर सकते हैं। तो सबसे पहला हमारा होगा साउथ एशियन गेम को हम बात करेंगे कि साउथ एशियन गेम में नेपाल के खिलाड़ियों ने या नेपाल देश ने कितने आगे या कितनी बढ़त की है, जिससे उसका फ़ायदा आगे 2022 में जब साउथ एशियन का गेम खेला जाएगा उसमें कितना नेपाल को फ़ायदा होगा। साउथ एशियन गेम की बात किया जाए, जिसे हम SAG short form में कहते हैं, 1999 के बाद बात किया जाए, 1999 के बाद 1999 में नेपाल में ये काठमांडू में आयोजन हुआ था। उसके बाद नेपाल को तीन बार मौका मिला, लेकिन वहाँ पे राजनीतिक उथल पुथल, जैसे होता ना कि किसी भी देश में जब राजनीति के प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति को लेकर विवाद हो जाता है तो वहाँ पे अस्थिरता आ जाती है, जिसके कारण से तीन बार मौका मिला लेकिन वहाँ पे खेल का आयोजन नहीं हो पाया। लेकिन अब की 2019 में नेपाल में तेरहवें नंबर का खेल का आयोजन जो साउथ एशियन गेम है यहाँ पे ये खेला गया। नेपाल के तीन शहरों में इसको खेला गया। पहले ये होता था कि नेपाल के मात्र नेपाल की जो राजधानी काठमांडू वहाँ पे हुआ करती थी, लेकिन 2019 में ये पहली बार प्रयोग किया गया है कि नेपाल के काठमांडू के साथ साथ अन्य दो शहरों में, जैसे आपका काठमांडू तो हो, हो ही गया, पोखरा और जनकपुर, इस तरह से तीन शहरों में इसका आयोजन किया गया, वो भी पूरी तरह से सफल आयोजन, जो कि पिछले 1999 के बाद इसके बीच में 1999 से 2019 के बीच में एक भी बार नेपाल में इस तरह से साउथ एशियन गेम का आयोजन नहीं किया गया था। ये सबसे बड़ी बात यहाँ पे मानी जा रही है। और ये जो 2019 में साउथ एशियन गेम खेला गया, ये आपका 1 से लेकर 10 दिसंबर के बीच में हुआ है। इसमें नेपाल के खिलाड़ियों ने बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया है, या कुल मिला के 206 पदकों के साथ इन्होंने सेकंड स्थान या दूसरा स्थान पे प्राप्त किया। तो इस तरह से इसमें कई रिकॉर्ड भी बने। रिकॉर्ड के मैं आपको कुछ खिलाड़ियों के नाम बता देना चाहता हूँ। पहली इसमें है गौरिका सिंह, इन्होंने तैराकी में रिकॉर्ड बनाया है। और गोपी चंद्र पारकी एथलीट में, संतोष श्रेष्ठ ने भी इस तरह से एथलीट में अपना रिकॉर्ड बनाया और अन्य खिलाड़ियों ने बहुत ही अच्छा नेपाल के खिलाड़ियों ने प्रदर्शन किया। अगर बात किया जाए कि जब से ये शुरू हुआ उन्नीस सौ चौरासी पचासी से ये साउथ एशियन गेम खेला जा रहा है, सबसे पहले काठमांडू नेपाल में ही हुआ था, उसके बाद से अब तक ये सबसे अच्छा या कहा जा सकता है कि नेपाल के नेपाल देश के लिए सबसे अच्छा साउथ एशियन गेम 2019 का बीता है। तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि ये नेपाल की पहली उपलब्धि है, क्योंकि इसी के आधार पे 2022 में जब पाकिस्तान में साउथ एशियन गेम खेला जाएगा चौदह नंबर का, तो वहाँ पे ये अपना अच्छा प्रदर्शन इसी के आधार पे, इसी के बेस पे कर सकते हैं और जो भी कमी रहेगी उसको आगे सुधार कर सकते हैं। तो ये थी हमारी पहली उपलब्धि नेपाल के खिलाड़ियों के या नेपाल देश के जो खेल है उसमें पहली उपलब्धि। इसके बाद हम बात करेंगे CAN वाला, C A N cricket association of Nepal. इसमें नेपाल के खिलाड़ियों या नेपाल देश ने क्या उपलब्धि प्राप्त की जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं। दूसरा हमारा टॉपिक है C A N cricket association of Nepal. जैसे भारत का है बी सी सी आई, अन्य देशों का अलग अलग नाम होता है, उसी तरह से नेपाल का क्रिकेट का है क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ नेपाल। हुआ ये था, मैं आपको थोड़ा सा विस्तार से बताना चाहता हूँ कि जिसके कारण से ये आपको पता चलेगा कि 2019 में नेपाल के CAN ने भी अपनी एक तरह से होता ना कि उपलब्धियाँ प्राप्त की है। 2016 में हुआ ये था कि आईसीसी जो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल है, जो उसने नेपाल के इस CAN पर इस तरह से जो CAN है उस पर प्रतिबंध लगा दिया था तीन सालों के लिए। 2016 में इसे प्रतिबंध इसलिए लगाया गया था, मामला ये था या आरोप ये था खेलों में सरकार का हस्तक्षेप होने के कारण से इसको पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया। हुआ ये था कि जो चुनाव होता है, जैसे होता ना किसको इस तरह से अध्यक्ष बनाया जाए खेल का या किस तरह से, उसकी पूरी प्रक्रिया को जो सरकार है वो अपने हाथ में ले ली थी, उसको मनमाना कर रहे थे। इसी के कारण से आईसीसी ने इस पर प्रतिबंध लगा दिया था, लगभग तीन सालों के लिए लगाया था, तो 2016 में लगाया था। 2019 में ये प्रतिबंध खत्म हुआ, तो ये नेपाल के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि मानी जा रही है। और इस तरह से आईसीसी ने अभी भी कई शर्तें CAN के सामने रखी हैं जिसको अभी मानना पड़ेगा जो CAN है, और कई चीज़ें जो भी कह सकते हैं कि जो पैसे का आवंटन है या बजट है वो भी अभी रोक दिया गया है। कहा यह गया है कि 2020 में जो सारी बजट रोकी गई है उसको वापस या कह सके जो नेपाल सरकार है उसको दे दिया जाएगा। और 2019 में ही निष्पक्ष चुनाव हुआ और उसके साथ साथ सत्रह सदस्यीय केंद्रीय कार्य समिति का गठन किया गया, जिसके माध्यम से आज नेपाल में जो क्रिकेट है या टीम है उसको पूरी तरह से सहायता मिल रही है आईसीसी के माध्यम से। CAN को जिस तरह से उपलब्धियां मिली हैं 2019 में प्रतिबंध हटने के बाद उस तरह से उन्होंने बहुत ही तेज़ी से प्रोग्रेस और जो भी कमी रह गई थी उसमें सुधार करके, और जैसे वो अभी हमने बताया कि इलेक्शन को लेकर अब ये निष्पक्ष हो चुका है, अब उसमें सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं रहेगा। ये नेपाल के खिलाड़ियों के लिए बहुत अच्छी बात है और नेपाल के जो भी कह सकते हैं कि सरकार में रहते हैं उनके लिए भी अच्छी बात है कि वो उनसे दूर रहेंगे तो अभी खेल को आगे बढ़ाया जा सकता है। हर देश की यही समस्या है कि जब कहीं पे भी सरकार हस्तक्षेप करती है खेल को लेकर तो वो पूरी तरह से बिगड़ जाता है, जो सिस्टम होता है वो टूट जाता है। तो ये थी नेपाल की दूसरी उपलब्धि। इसके बाद हम बात करेंगे तीसरी, कब से कब तीसरी उपलब्धि क्या है नेपाल के। नेपाल के तीसरी उपलब्धियों में गिना जाता है पारस खड़का ने एक दशक के बाद अपनी कप्तानी छोड़ी। मात्र बत्तीस साल की उम्र में, मात्र बत्तीस साल की उम्र में पारस खड़का ने अपने जो क्रिकेट कप्तानी है उसको छोड़ दिया है। और आईसीसी के, क्योंकि कहा यह भी कहा जाता है कि सबसे बड़ी ये भी माना जा रहा है कि आईसीसी का जब फैसला आया कि नेपाल के ऊपर जो तीन साल का प्रतिबंध उसको हटाया जा रहा है, उसके बाद जैसे ही फैसला आया उसके बाद इन्होंने पारस खड़का ने अपने जो पद से उसको छोड़ दिया। और कुछ ये भी बताया जा रहा है कुछ अंदरूनी विवाद था, लेकिन इन्होंने पारस खड़का जी ने जब इस तरह से इस्तीफा दिया तो उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये हमारी एज हो चुकी है, बत्तीस साल हो चुका है, मैंने नेपाल के क्रिकेट को बहुत ही आगे बढ़ाया और आगे इसी तरह से मैं जिस अवस्था में वहाँ पे जैसे खेलने के शुरू किया था, उस समय नेपाल की स्थिति क्रिकेट जो होता टीम है या क्रिकेट खेल में बहुत ही गड़बड़ थी, अब उसको मैंने सुधार लिया है और सुधार कर दिया। अब नेपाल को मैंने कई ऊंचाइयों पर पहुँचा दिया, कई मैच जिताया है। इसके बाद अब नेपाल आगे सुधर सकता है या आगे सुधार कर सकता है और आगे से आगे बढ़ सकता है। तो इस तरह से ये भी माना जाता है कि ये जो पारस खड़का जी ने इस तरह से बत्तीस साल की उम्र में अपने पद से इस्तीफा दिया और लोगों को इस तरह से प्रेरित किया कि आप भी खेलों की ओर आइए और अपना जो भी कह सकते हैं कि जब तक आपका खेलने का मन हो, ये नहीं कि दबाव में आप खेलें, और जब तक आपको खेलने का मन हो तब तक आप टीम में खेलिए। उसके बाद आप दूसरे को इस तरह से होता ना कि सहयोग प्रदान करें और अपना जो भी कार्यभार है दूसरे को दे के उसको भी आगे मौका दे, जिस तरह से वो भी कप्तानी करे और वो भी देश के इस तरह से होता है खेल में भला कर सकता है। तो ये जो पारस खड़का जी हैं, इनके नाम भी कई रिकॉर्ड हैं, जैसे टी ट्वेंटी में इस नेपाल की ओर से पहले शतक लगाने वाले हैं, उसी तरह से वनडे में भी इन्होंने पहले शतक लगाने वाले ये नेपाल के पहले खिलाड़ी बने हुए हैं। आज का तीसरी उपलब्धि नेपाल के खेलों में आगे बात करते हैं कि चौथे पे चौथा चौथा ये है अजीत यादव ने जीता ऐतिहासिक स्वर्ण पदक। नेपाल के अजीत यादव ने ऐतिहासिक स्वर्ण पदक जीता। ये भी नेपाल में नहीं, ये हांगकांग में जो हो रहा था, मैं आपको बता रहा हूँ कि एशियन यूथ एशियन चैंपियनशिप इसमें उन्होंने जीता। इसके साथ साथ कई अन्य खिलाड़ियों ने भी 2019 में ये इस तरह से पुरस्कार जीता। मई 2019 में हांगकांग में हुए एशियन यूथ एशियन चैंपियनशिप 2019 में 3000 मीटर में जो होता ना दौड़ में स्वर्ण पदक ये अजीत यादव ने जीता था। इस गेम में अगर बात किया जाए, ये जो गेम हुआ था 2019 में हांगकांग में एशियन यूथ एशियन चैंपियनशिप में नेपाल का कितना अच्छा प्रदर्शन रहा या नेपाल के खिलाड़ियों ने कैसा प्रदर्शन किया और उनका स्थान कौन सा रहा, तो नेपाल की अगर बात किया जाए कि स्थान की बात, नेपाल का दसवां स्थान था और कितना गोल्ड मेडल और कितना रजत और कांस्य कुल जीते थे उसके बारे में हम थोड़ा सा यहाँ पे आपको बताना चाहते हैं जिससे क्लियर हो जाएगा। तो नेपाल को बारह गोल्ड या कहते कि इस तरह से सोना मिला था, दस रजत और नौ कांस्य के साथ ये दसवें नंबर पे इस गे, गेम में या एशियन यूथ एशियन चैंपियनशिप में इस तरह से अपना जो होता है ना कि रिकॉर्ड बनाया था। तो ये थी हमारी आज की चौथे नंबर के। आगे बात करते हैं आज के पाँचवें नंबर पे। पांचवी उपलब्धि बहुत ही इंपॉर्टेंट मानी जाती है। पांचवा है नेशनल गेम नेपाल। जो नेशनल गेम हर देशों में होता है, नेशनल गेम होता है, उसको बढ़ाने के लिए, उसको आगे और प्रेरित करें, क्योंकि ये सबसे अच्छा अगर बात किया जाए कि इंटरनेशनल खेलने के लिए ये सबसे अच्छा कैसे ग्राउंड लेवल पे होता है, यहीं से लोग खेल के आगे इंटरनेशनल खेलते हैं और आगे अपना दुनिया में पूरे विश्व में नाम करते हैं। तो यही चीज़ बात किया जा रहा है कि नेशनल गेम नेपाल की बात किया जाए तो ये शुरुआत किया गया था नेपाल में उन्नीस सौ इक्यासी में, लेकिन शुरुआत तो बहुत अच्छी तरह से किया गया। उन्नीस सौ इक्यासी के बाद उन्नीस सौ तिरासी में हुआ, उन्नीस सौ पचासी में, इस तरह से दो दो साल के अंतराल पे ये खेल का आयोजन नेपाल में होता रहा और बहुत ही अच्छे अच्छे खिलाड़ी इसके माध्यम से निकले और आगे जाके इस तरह से देश के लिए पूरी तरह से खेले। लेकिन थोड़ी सी समस्या समस्या तब आई उन्नीस सौ पचासी के बाद 26 साल के बाद 2012 में इस नेशनल गेम नेपाल का खेल आयोजन हुआ। तो इस तरह से लगभग 26 साल का ये अंतराल नेपाल के लिए बहुत ही घाटे की बात कह सकते हैं कि बहुत ही इससे नुकसान हुआ था। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि उन्नीस सौ इक्यासी में हुआ, उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ इस तरह से दो दो साल के अंतराल पे हुआ, लेकिन उसके बाद उन्नीस सौ पचासी के बाद 2012 में कह सकते हैं कि लगभग 26 साल का अंतराल, उसके बाद 2012 में हुआ, 2016 में हुआ और 2019 में इसको पूरी तरह से संपन्न किया, बहुत ही अच्छे तरह से संपन्न हुआ, जिसमें जिसके माध्यम से नेपाल के बहुत अच्छे खिलाड़ी निकले हैं, चाहे वो साउथ एशियन गेम हो और आने वाला जो भी चाहे वो ओलंपिक गेम 2020 का होने वाला टोक्यो में, इसके बाद साउथ एशियन गेम 2022 में पाकिस्तान होगा। तो इस तरह से अगर ये नेशनल गेम होता रहा, नेशनल गेम नेपाल, तो इसके माध्यम से अच्छे अच्छे खिलाड़ी निकलेंगे और लेवल पे जो कमी है या जो भी ग्राउंड लेवल पे उनको ट्रेनिंग की कमी है या सुविधाएं होती हैं उसको मुहैया करा के ये आगे से आगे वो देश के लिए खेल सकते हैं। तो ये भी कहा गया है, कुछ अधिकारियों ने ये भी बताया कि ग्राउंड लेवल पर खिलाड़ियों को तैयार करने के लिए 850 मिलियन रुपए नेपाल के रुपये के बराबर कह सकते हैं, इतना बजट जारी किया गया है। उसमें से मात्र अभी तक 70 परसेंट हिस्सा खर्च हो चुका है। इसमें से जैसे एक फुटबॉल स्टेडियम बना है, वॉलीबॉल कोर्ट बना है, एक शूटिंग रेंज, वह कई अन्य स्थानों पर इसको इस रुपये को खर्च किया गया है, जिसके माध्यम से नेपाल के जो खिलाड़ी हैं उनको तैयार किया जा रहा है, चाहे वो टोक्यो का हो, ओलंपिक वाला, या आगे साउथ एशियन गेम या अन्य जो भी गेम होते हैं, चाहे वो विश्व में किसी भी देश में उसको खेला जाए। तो ये थी हमारी नेपाल की आज पांच ऐसे खेल के माध्यम से उपलब्धियां नेपाल के खिलाड़ियों ने तैयार किया है। और आगे जैसे ही कह सकते हैं कि उन्नीस सौ इस तरह से तैयार किया, आगे 2020 में इस तरह से और आगे अपने प्रदर्शन को कर सकते हैं, चाहे वो टोक्यो हो या अन्य गेम में अपना अच्छा प्रदर्शन करके अपने देश का नाम रोशन कर सकते हैं। जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको जरूर सूचित करूंगा। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLSSES की ओर से धन्यवाद।